तो मैं दुर्गेश जायसवाल। CTET के सिलेबस में 30 नंबर के पर्यावरण के क्वेश्चन आते हैं, एनवायरनमेंट, जो कि सिलेबस में रखा गया है। तो अब प्रश्न उठता है कि एक से पाँच तक के प्राइमरी की कक्षा में के लिए CTET में आखिर पर्यावरण को क्यों रखा गया। तो एक प्रश्न पहले से यहीं से पढ़ लेते हैं जो CTET के एग्जाम में पूछा गया है। वो प्रश्न यह था कि किस कक्षा में या किस कक्षा से पर्यावरण को पढ़ाया जाता है, मतलब प्राथमिक कक्षा के किस प्राथमिक कक्षा में या प्राथमिक विद्यालयों में किस कक्षा में पर्यावरण की पुस्तकें लगाई गई हैं या पर्यावरण की पुस्तकें चलती हैं। वैसे तो आपने देखा होगा कक्षा एक से ही आ, कुछ किताबें शुरू हो जाती हैं जिनमें एनवायरनमेंट के बारे में रहता है, लेकिन पर्यावरण के नाम से, एनवायरनमेंट के नाम से कौन से कक्षा में ईवीएस के रूप में किस कक्षा में पर्यावरण की क्लासेस चलती हैं या बुक चलती है, तो उसमें ऑप्शन भी दिया गया था। देखिए one two five, second two five, third two five और फोर टू फाइव। तो चार विकल्प उसमें दिए गए जिसमें पूछा गया था CTET में कि इन चारों में से किस कक्षा में पर्यावरण को पढ़ाया जाता है या पर्यावरण पुस्तकें हैं। तो इसका विकल्प क्या है? वैसे तो आप तो जानते हो एक से पांच, लेकिन ऐसा नहीं है। इसका जो सही विकल्प है वह है आपका ये कक्षा तीन से लेके पांच, माने कक्षा तीन, चार और पांच की कक्षाओं में हमें पर्यावरण को पढ़ाया जाता है। और पर्यावरण में ही जो CTET में पूछा क्वेश्चन है, मैं आपको पूछ ले रहा हूं, शायद आपको काम में आ जाए, ईवीएस का फुल फॉर्म क्या होता है, या आप बताएंगे कमेंट बॉक्स में। या CTET का पूछा क्वेश्चन है कि ईवीएस का फुल फॉर्म क्या होता है। तो अब प्रश्न उठता है, क्योंकि ये दो क्वेश्चन इसलिए मैंने बता दिया कि पर्यावरण हम पढ़ने जा रहे थे। अब पर्यावरण को प्राथमिक कक्षा में अनिवार्य क्यों कर दिया गया, क्या ऐसा रीजन था? क्योंकि CTET में यही तरह से प्रश्न आएंगे। तो पर्यावरण का अध्ययन करने के लिए हमें इस बात से प्रेरित करता है कि जैसे अभी स्वच्छ भारत अभियान की, स्वच्छ भारत अभियान के लिए मोदी जी ने और सारे लोगों ने एक अभियान चलाया था दो अक्टूबर दो हज़ार चौदह से देश को स्वच्छ रखने के लिए। क्या आज भी हम गुटखा खा के लोग कहाँ थूकते हैं? सड़क पे। कागज कहाँ फेंकते हो? कहीं फेंक दिया। माने अब जाके अभी भी उतनी अवेयरनेस नहीं आई है। लेकिन लेकिन अगर हम घर में रहते हैं, कोई बुजुर्ग या कोई बड़ा आता है, हम अदब से साथ खड़े होते हैं और उनका पैर छूते हैं। तो ये क्यों ऐसा हुआ? क्योंकि ये हमें बचपन से सिखाया गया था। उसी तरह यदि बचपन से ही हमें सिखा दिया गया कि दो धन दो, जैसे अगर मैं ये पढ़ाऊं कि two plus two equal to five, तो कहेंगे हाउ, आप कहेंगे कैसे, क्यों भैया दो धन दो कितना होता है? पाँच। जैसे आपने मेरी कोचिंग ज्वाइन कर ली, चाहे ऑनलाइन या ऑफलाइन, फिर मैं पहले दिन आपको पढ़ा दिया कि दो प्लस दो बराबर पाँच होता है, उस समय तो आप बर्दाश्त कर लेंगे, लेकिन अगले दिन से कहेंगे इसको खुद नहीं आता, हमको क्या पढ़ाएगा। क्यों? क्योंकि बचपन में, क्योंकि बचपन में हम आपको पढ़ाया गया है कि टू प्लस टू माने दो प्लस दो अगर हम करेंगे, जैसे दो प्लस दो कितना होगा? चार ही होगा, न कि पांच होगा। तो इस आधार पर यदि किसी भी व्यक्ति को या बच्चों को बचपन से ही, आगे हम लोग पढ़ेंगे ऐसा क्यों किया गया है, बचपन से ही पर्यावरणीय ज्ञान दिया जाए तो शायद उन्हें जो वर्तमान समय में जो ये दशा हो रही है, इस दशा के उतने जिम्मेदार नहीं होंगे। इसलिए भारत की जितनी भी परीक्षाएं होती हैं, चाहे जिस सेक्टर की हैं, उसमें पर्यावरण को सम्मिलित किया गया है, चाहे जो हो। अगर आप उसमें सामान्य अध्ययन के पोर्शन रखे जा रहे, अगर नहीं रखे जा रहे तो पर्यावरण। यहां तक कि ग्रेजुएशन तभी तक होगा कि आप पर्यावरण की परीक्षा भी उत्तीर्ण करिए। मतलब पर्यावरण के प्रति इतनी जागरूकता लाने के लिए क्या किया गया है, हर परीक्षा में इसको सम्मिलित किया गया है। चाहे आप CTET दें, लो प्राथमिक का देंगे तो अपर का देंगे, वहां भी प्रत्यक्ष रूप से मिलेगा। <coughs> लेकिन प्राइमरी का अगर देने जा रहे हैं तो आप मतलब एक उसके बाद अध्यापक बनने जा रहे हैं, पात्रता परीक्षा उसमें है, सुपर टेट में है, आप पीसीएस दें, पुलिस का दें, एसएससी दें, मतलब सभी परीक्षाओं में पर्यावरण को अनिवार्य कर दिया गया है। इसलिए जो भी भारत की परीक्षाएं सभी के लिए अनिवार्य है। लेकिन उससे भी ज्यादा यह है कि व्यक्ति के अंदर जागरूकता तभी आएगी जब उसके शिक्षण कार्य में, जब उसकी प्राथमिक शिक्षा में भी या प्राथमिक कक्षा में भी ईवीएस को महत्वपूर्ण दर्जा प्राप्त हो जाएगा। इसलिए पर्यावरण आपके प्राथमिक कक्षा से पढ़ाया जाना शुरू हो जाता है। और यह पर्यावरण, यह पर्यावरण की जो कक्षाएं होती हैं, इसका क्या प्रयोग होता है, क्यों पढ़ाया जाता है, कैसे पढ़ाया जाता है, इसका क्या उद्देश्य है, एक अध्यापक का कक्षा के प्रति कैसा बिहेव रहना चाहिए और कक्षा का, कक्षा का माहौल के हिसाब से। क्योंकि पर्यावरण की जानकारी देने के लिए जब हम लोग पढ़ना शुरू करेंगे तो बहुत सारी चीज़ें स्टेप बाय स्टेप पढ़ते जाएंगे, बहुत सारे विद्वानों को भी पढ़ेंगे, लेकिन आज हम केवल पर्यावरण की इंट्रोडक्शन लेते हैं, क्यों ऐसा रखा गया है। आज वर्तमान समय में ग्लोबल वार्मिंग समस्या इतनी ज्यादा बढ़ रही है, अब ग्लोबल वार्मिंग क्या है, फिर ग्रीन हाउस गैसेस क्या है। तो प्राथमिक कक्षा में जो हम CTET इसके लिए पढ़ रहे हैं, वहां यह नहीं पूछेगा निम्नलिखित में से ग्लोबल वार्मिंग कौन सी है या निम्नलिखित में से कौन सी गैस किसके लिए उत्तरदायी है। CTET में सीधा घुमा के पूछेगा कि एक बालक को या एक अच्छा अध्यापक को बालकों को ग्रीन हाउस के बारे में समझाना होगा तो एक अध्यापक प्राथमिक कक्षा के बालकों को कैसे समझाएंगे। तो यह पर्यावरण है। और पर्यावरण का मतलब यह नहीं है कि पर्यावरण कक्षा में केवल केवल पर्यावरण पढ़ना है। पर्यावरण का मतलब होता है सांस्कृतिक पर्यावरण भी होता है, कल्चरल एनवायरनमेंट भी होता है। ये कहेंगे कल्चरल एनवायरनमेंट क्या होता है, आप CTET का पेपर देखिएगा, उसमें होता है पास पड़ोस। ये पास पड़ोस क्या है, तो पास पड़ोस कहेंगे पर्यावरण कक्षा में क्या आएगा, क्योंकि बालक के आसपास, एक बच्चे के आसपास जो चीजें घटनाएं घटती हैं उन सभी को हम इस पर्यावरणीय कक्षा में CTET के अध्याय में अध्ययन करेंगे। अब बालक के साथ क्या होगी, आस पड़ोस में पर्यावरण क्या संबंध है। जैसे पहली चीज तो हमें बालक को जिज्ञासु बनाना है। तो पर्यावरण क्लास आपको इस तरह से पढ़ाने हैं कि बालक खुद से जिज्ञासु हो, जिज्ञासुओं को कुछ पढ़ना चाहे, कुछ सीखना चाहे। तो अब इसके लिए बालक को कैसे पढ़ाना है ये आप बेहतर जानेंगे, तब तो बालक को पढ़ाएंगे। ये चीजें हो गई। फिर बालक को किस उम्र के बालक को किस तरह से पर्यावरण कक्षाएं पढ़ानी है यह भी आपको पढ़ना होगा। इसके लिए मैंने बताया कक्षा तीन चार पाँच कि आप ईवीएस की किताब ले लीजिए, वहां पे हो पाएगा। अगर आप नहीं मिल पाता मैं आपको पीडीएफ दिला दूंगा, मेरे द्वारा आपको प्राप्त हो जाएगा। तो सबसे बड़ी जो समस्याएं हमारे पास थी, जो समस्याएं का निराकरण किया गया कि वह यह है कि ईवीएस को प्राथमिक कक्षा में कैसे पढ़ाना है और कैसे पढ़ना है, इस बात को ही लेकर हमें आगे बढ़ना है। अब प्राथमिक कक्षा में पर्यावरण को क्यों लाया गया? ताकि जो बालक हैं वह अपने पर्यावरण के प्रति इतने जागरूक हो जाएं कि भविष्य में जाके उन्हें अपने पर्यावरण के विषय में उन्हें न बताना पड़े, वह खुद पर्यावरण को संरक्षित करने का प्रयास करे और करे भी। इसलिए अब पर्यावरणीय कक्षा में आपको हर एक चीज का किस तरह से पढ़ाना है, किस शिक्षण विधि का प्रयोग करना है, उन सभी को हम सभी को यह क्लास में पढ़नी है। क्योंकि UPTET और CTET में बहुत बड़ा फर्क है। अब वहां पर्यावरण किस तरह से पढ़ना है, यहां पर्यावरण किस तरह पढ़ना है, दोनों जगह पर्यावरण तरीके पढ़ने के एकदम अलग हैं, एकदम डिफरेंट हैं। आपको भी जानकर हैरानी होगी, या अगर मेरी बात के साथ साथ आप पेपर प्रीवियस ईयर का पेपर देखेंगे तो कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएगा। अब जैसे हवा में बल होता है, अगर आप किसी प्राथमिक विद्यालय में पढ़ा रहे हैं, आपको यह पढ़ाना है कि हवा में बल होता है, हवा में भार होता है, वायु में भार होता है, तो आप बालक को कैसे पढ़ाएंगे, कैसे समझाएंगे? या वायु स्थान घेरती है, तो इसको पढ़ाने के लिए क्या करेंगे, हम इस तरह से पढ़ाएंगे कि ताकि सभी बालक को समझ में आ जाए। तो हम कहेंगे दो गुब्बारे लीजिए, उस गुब्बारे में फूंक मारिए, ठीक, और दोनों को एक छड़ी में बांध के बैलेंसिंग कर दीजिए, उसके बाद एक गुब्बारे में छेद कर दीजिए, देखते हैं बाहर बढ़ जाता है। तो हमें बताते हैं इसका मतलब क्या हो गया, वजन हो गया, इसका मतलब वायु में भार होता है। गुब्बारा फुलाएंगे, गुब्बारा फूलेगा, उसको दबाई रखिए तो आपका हाथ पीछे बढ़ेगा, कहेंगे वायु में दाब होता है, ठीक। तो इस तरह से अब वायु में जलवाष्प होती है, ये बच्चा ये समझेगा, फूंकिए कांच पे तो उस पर भाप बन जाती है। तो इस तरह से क्रियाविधियों के साथ हमें पर्यावरण की कक्षा में अध्ययन अध्यापन करना है। तो पर्यावरण को पास करने के लिए या पर्यावरण कक्षा में आपको कैसे पढ़ाना है, अब बालक को दिशा का ज्ञान कराना है। तो दिशा का ज्ञान कराने के लिए आप किन किन विधियों का प्रयोग करते हैं और बालक उनसे क्या क्या चीजें सीखता है, यह भी आपके लिए उतना ही महत्वपूर्ण है। और उसके साथ साथ आसपास की वस्तुएं, आसपास की वस्तुएं की जानकारी होनी चाहिए। ये वस्तुएं क्या होती हैं। अब दूध वाला किसे कहते हैं, दूध वाला किसे कहते हैं, अब दूध वाला किसे कहते हैं तो बालक सोचने के लिए मजबूर हो जाएगा, भैया ये दूध वाला क्या होता है, जो दूध देता है। दूध कहां से आती है, दूध भैंस देती है, भैंस ही देती है नहीं गाय भी देती है। भैंस कैसी होती है, काली होती है। तो इस तरह से बालक के अंदर जिज्ञासा उत्पन्न होती है और वो कई चीजें सीखना चाहता है।
अब बालक के अंदर का जिज्ञासा जगानी है पर्यावरण को पढ़ाने के लिए, जब तक खुद से बालक जिज्ञासु नहीं होगा तब तक पर्यावरण नहीं पढ़ पाएगा। हम उसे इस तरह से प्रश्न पूछते हैं, बेटा क्या खा कर आए थे? तो बताएगा हाँ सर आज मैंने रोटी और सब्जी खाई। अच्छा रोटी सब्जी खाई थी, बहुत अच्छा, कितनी रोटी खाई थी? तो कहेगा सर आज दो रोटी खाई थी। अच्छा दो रोटी कितनी? एक और दो, दो रोटी खाई थी। अच्छा रोटी खाई थी, अच्छा रोटी कहाँ से आई थी? मम्मी बनाई थी। अच्छा मम्मी कैसे बनाई थी? आटे से बनाई थी। अच्छा बेटा आटा कहाँ से आया था? आटा वहाँ पापा कल्लू की चक्की से आया था। सर कल्लू की चक्की से आया था। अच्छा ठीक है। अच्छा चक्की पर कैसे आता है? सर वो पापा मम्मी गेहूं देती हैं तो पीसने के बाद वो आटा आता है, फिर मम्मी पानी में गूंथ के रोटी बनाती है पका के। अच्छा बेटा आ, आपके पास कहाँ से आता है? मम्मी के पास। तो कहेगा सर खेत से आया था। अच्छा खेत से आया था, अच्छा खेत में कैसे? आ, सर गेहूं खेत से आता है कैसे? अरे सर पहले क्या करते हैं हम लोग, खेत में गेहूं को बो देते हैं, फिर गेहूं का पेड़ आ जाता है, फिर उससे अच्छा पेड़ आने के बाद कैसे लेते हैं? पेड़ आने के बाद कैसे? आ, सर वो पहले तो खेत में बोया जाता है, फिर बोने के बाद बड़े बड़े हो जाते हैं, उसकी सिंचाई की जाती है और उसमें खाद डाला जाता है, फिर जब इतना बड़ा बाली हो जाता है उसको लाके फिर गेहूं में। अच्छा बेटा कैसे डायरेक्ट लाते हैं? नहीं, उसको आ, मशीन से भूसा अलग और गेहूं अलग करते हैं। अच्छा भूसा अलग उसे क्या कहते हैं? आ, नहीं सर नहीं पता, तो आप बताएंगे थ्रेसरिंग कहते हैं। क्या कहते हैं? थ्रेसरिंग। कहेंगे सर थ्रेस, अच्छा हाँ, तो बालक जानेंगे हाँ इसे थ्रेसरिंग कहते हैं, तो बालक कहेगा इसे थ्रेसरिंग करना कहते हैं, ठीक। या ट्रैक्टर द्वारा उसे अलग किया गया, ये भी प्रश्न सीटेट का पूछा है, देखिएगा थ्रेसरिंग का पूछा क्वेश्चन। लेकिन इस तरह से घुमा के पूछेगा तब क्या होगा, बालक के अंदर जिज्ञासा जगेगी और वो कुछ जानना चाहेगा। फिर फिर अच्छा बेटा सब्जी में क्या खाए थे? सर आ, आलू की गोभी की सब्जी थी। अच्छा बेटा आलू कहाँ से आएगा? आलू खेत से आएगा। तो इस तरह से फिर खेत में आलू कैसे बोई जाती है, तो जो चीजें नहीं जानता पूछेगा सर अच्छा ये क्या चीज होता है, अब उसे बताएंगे। तो वो चीजें जो ये सिखाने की पद्धति है, जो प्रक्रिया है, ये पर्यावरण की क्लास में जो हम लोग सीटेट के लिए पढ़ेंगे ये सबसे ज्यादा ये महत्वपूर्ण है। फैक्ट नहीं पढ़ना है, हमें ये पढ़ना है या ये जानना है कि प्राथमिक कक्षा के बालक को या प्राथमिक कक्षा के जो बालक हैं उन्हें किस तरह से आपको पढ़ाना है। अब बालक किस तरह से पढ़ेगा, क्योंकि अगर आप एक कक्षा में 40 लड़के बैठे हैं, 40 लड़के बैठे हैं तो चालीसों के दिमाग एक जैसे नहीं होंगे। उसमें भी आप पढ़ेंगे मनोविज्ञान में मैम पढ़ाएंगी तो वहां पे देखेंगे जब बालक को कैटेगराइज करते हैं तो हर किस्म के बालक मिलते हैं। तो उन हर किस्म के बालक को किस तरह से आपको पढ़ाना है, क्योंकि सभी के दिमाग एक जैसे नहीं होते। लेकिन आपको पढ़ाते समय आपको समावेशी कक्षा भी पढ़ेंगे, तो समावेशी कक्षा क्या है, फिर समावेशी कक्षा में सीटेट के ईवीएस को कैसे पढ़ाना है। अच्छा ये हो गया। अब उन्हें विटामिन पढ़ाना है तो कैसे पढ़ाएंगे, विटामिन पढ़ाना है तो कैसे पढ़ाएंगे। तो इन सारी चीज़ों को, क्योंकि अभी बहुत सारे ऑनलाइन क्लासेस चलेंगी, मेरी तरह नहीं बहुत सारे लोग पढ़ा रहे हैं, ऑफलाइन भी पढ़ा रहे हैं, तो क्या करते हैं वो आते हैं सीधा सीटेट में पर्यावरण, तो पर्यावरण को पढ़ाना शुरू कर देते हैं, जबकि पेपर उठा के देखिएगा पिछले पांच वर्षों का, इस तरह के प्रश्न नहीं पूछे जाते।
वो सीधा सीधा कोई प्रश्न नहीं पूछते, इसी तरह वो घुमाकर पूछते हैं। तो अब प्रश्न उठता है कैसे पढ़ें। तो सबसे पहला काम, यदि आप मेरे साथ जुड़कर पढ़ना चाहते हैं, यदि वास्तव में लगता है कि आपको बेहतर करना है या कुछ आप बेहतर कर सकते हैं, आप मुझसे भी बेहतर कर सकते हैं, तो पर्यावरण और गणित, देखिए इसमें तीन चीजें सबसे ज्यादा महत्वपूर्ण होती है, जो गणित, पर्यावरण और गणित, पर्यावरण और बाल मनोविज्ञान। ये तीन चीजें अगर आपका कमांड है तो सीटेट आराम से क्वालिफाई हो जाएंगे। अभी मैं बताऊंगा कैसे। अब आते हैं हम लोग को ये देखते हैं किस तरह से इसको पढ़ा जाएगा। हमारा कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया। अब आपको अगर मेरी क्लास रेगुलर पढ़नी है, यदि आपको वास्तव में सीटेट क्रैक करना है या वास्तव में सीटेट पास होना है, तो सबसे पहला काम, ये कक्षा तीन से लेके पांच तक की पर्यावरण की किताब ले लीजिए। अगर आपको पर्यावरण की बुक नहीं मिल पा रही है तो आप कुछ नहीं करिए। अगर आपके यहाँ नहीं मिल पा रही है एनसीईआरटी किताब तीन से लेकर कक्षा पांच तक, तो टेलीग्राम पे मेरे जुड़िए, वहां पे मैं आपको दे दूंगा। टेलीग्राम पे क्या सर्च करना है, durgesh sir, durgesh sir search करिएगा, आ जाएगा E-Learning With Durgesh से ज्वाइन कर लीजिएगा, या, या फेसबुक पेज है E-Learning With Durgesh, वहां से भी पीडीएफ के तौर पे आप ले सकते हैं। और यदि ऑनलाइन क्लास ज्वाइन करनी है आपको तो six three zero six three double four three six seven पर CTET join CTET join CTET लिखकर आप भेज देंगे, आपको सारी चीजें प्राप्त हो जाएंगी कैसे आपको जुड़ना है, तो आप जुड़कर आप पढ़ाई कर सकते हैं। और रही बात मार्केट नोट्स और किताबें, वहां से प्रश्न आपके नहीं आते, बस इस तरह से पढ़ना है कि पर्यावरण को किस तरह से पढ़ा जाए ताकि, ताकि आप कुछ बेहतर कर सके। और मैं पूरा प्रीवियस ईयर के पेपर भी आपको सॉल्व करूंगा और प्रैक्टिस सेट में जल्दी मार्केट में मेरा आएगा, ताकि आप अभ्यर्थियों को कोई समस्या ना होने पाए। इनको पढ़ने के बाद फिर मैं जब चीजें पढ़ाऊंगा तो आपको लगेगा हाँ वास्तव में इन किताबों में ही थे। और इस तरह से पढ़ने के बाद आपको एक नजरिया मिल जाएगा कि पर्यावरण प्राथमिक कक्षा के लिए क्यों महत्वपूर्ण है, एक अध्यापक का उस कक्षा में क्या योगदान होता है, उस कक्षा में चालीस किस्म के अभ्यर्थी हैं, चालीस हैं तो चालीस किस्म के अभ्यर्थी होंगे, उन अभ्यर्थियों को किस तरह से आपको पढ़ाना है, किस तरह से बच्चों को सिखाना है और क्या-क्या समस्याएं आपके सामने उत्पन्न होंगी, उसमें कौतूहल के साथ साथ बहुत सारी चीजें आपके सामने आएंगी। उन सभी चीजों का जवाब ही सीटेट के ईवीएस में तीस का तीस स्कोर है, क्योंकि रट्टा नहीं मारना है, सारी चीजों को समझना है कि एक अध्यापक का कक्षा में क्या योगदान होगा या एक अध्यापक इस कक्षा में किस तरह से पर्यावरण को पढ़ाएगा। यह चीजें अगर आप समझ जाते हैं तो आप आसानी से कर लेंगे। एक भैंस के ऊपर बगुला बैठा है, इस तरह से जो प्रश्न आते हैं मैं आपको बताऊं किस तरह से इसको सॉल्व करना है, ये बहुत ही आसान है। बस थोड़ा सा आपको अपना स्वविवेक का इस्तेमाल करना है, साथ में शिक्षण विधि, शिक्षण पद्धति, सारी चीजों को हमको पढ़ना है और पर्यावरणीय कक्षा में कैसे पढ़ाना है। ये कल के बाद से आपको रेगुलर वीडियो मिलना शुरू हो जाएंगे। अगर आप ऑनलाइन क्लास ज्वाइन करना चाहते हैं तो आपको मोस्ट वेलकम, नहीं भी ज्वाइन करना चाहते हैं तो आप खुद से भी कर सकते हैं, क्योंकि सीटेट पास करना बेहद आसान है, ये मैं हर बार कहूंगा, क्योंकि उसमें कोई चीज़ याद नहीं करनी है, बस समझना है। और आप एक समझदार व्यक्ति हैं और मुझे पूरा भरोसा है कि आप समझकर कर सकते हैं। इसके लिए आप 2011 से जो पेपर हुए उनके पेपर को सॉल्व करना शुरू कर दीजिए, फिर देखिएगा आप अपने आप में खुद महसूस करेंगे कि वास्तव में आप सीटेट पास हो सकते हैं। हाँ, फिर भी अगर गाइडेंस की जरूरत पड़ती है, यदि कुछ लगता है कि मेरे साथ जुड़ने से आपके ज्ञान में और वृद्धि हो सकती है और आप कुछ ज़्यादा मार्क्स ला सकते हैं, तो आप मेरे साथ जुड़ सकते हैं, अन्यथा आप स्वयं आपके अंदर वो योग्यता है, आप सीटेट पास करते हैं। हाँ, UPTET के लिए समस्या हो सकती है कि आपको मुझसे जुड़ना पड़े, किसी संस्था जुड़ना पड़े, सीटेट के लिए ऐसा सिस्टम नहीं है, आप खुद से कर सकते हैं। ये मेरा अनुभव रहा है और ये अनुभव सफल रहा है, और आप भी पेपर रखिएगा, आप भी सफल, आपके सामने भी ये चीजें प्रतीत हो जाएंगी। फिर आप सभी साथियों को ढेर सारी शुभकामनाएं, और अगर जो जुड़ना चाहते हैं आपका मोस्ट वेलकम है। ऐसे भी आपको वीडियोज मिलते रहेंगे, आप कर सकते हैं। इस वीडियो को शेयर कर दीजिएगा ताकि और अभ्यर्थी तक पहुंचे और वो भी इस तरह से ईवीएस की कक्षा में किस तरह से पढ़ना है वो भी शुरू कर दें। अच्छा हाँ, एक क्वेश्चन हम आपसे पूछते हुए जा रहे हैं एक अध्यापक के लिए। आप एक बालक जब बारिश होने लगती है, जब स्कूल की छुट्टी होने के बाद जब बारिश होने लगती है, तो बालक अपने सर पर क्या लगता है, कुछ बोरे जैसा रखने के बाद भागने लगता है। यह कौन सा बल, अच्छा जाने दीजिए, अभी आपको पढ़ाया नहीं है वरना ये पूछते हैं ये कौन सी पद्धति है या किसके अंतर्गत आता है। चलिए जब हम लोग पढ़ाना शुरू करेंगे तो जितने भी हैं, थार्नडाइक, आपने थार्नडाइक नाम सुना होगा, थार्नडाइक, कोहलर और स्किनर, इन सभी की थियरी जो है उसका हम लोग पर्यावरण कक्षा में इस्तेमाल करेंगे और फिर देखेंगे एक बालक को क्या चीज़ें पढ़ाई जाती है, कैसे पढ़ाई जाती है, फिर एक एक कर से क्रम में हम लोग सीखेंगे। आज ये इंट्रोडक्शन था ईवीएस का, कल से आपकी कक्षा पूरी तरह से प्रारंभ हो जाएंगी। कल से मतलब अगली वीडियो से आपको मिलना सुझाव। तब तक के लिए आप ढेर सभी साथियों को मेरी तरफ ढेर शुभकामनाएं। जय हिंद, जय भारत।